शाम के टाइम छोटी मोटी सी भूख लगी होती है और चाय के साथ कुछ स्नैक्स भी खाने का मन करता है। तो आज मैं ऐसी ही आपके साथ एक रेसिपी शेयर कर रही हूँ तो फटाफट से बन के हो जाएगी रेडी। और एक बार यदि आप इसे बना लेते हो ना तो पंद्रह से बीस दिन आप इसे आराम से खा सकते हो। वैसे भी मेरे यहाँ ना दो दिनों से ना बारिश का सब मौसम हो रखा है तो पकोड़े वगैरह तो बनाते ही रहते हैं। तो मैंने सोचा क्यों ना मैं आपके साथ आज tea time snacks recipe share कर लूँ। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है मैदा। तो कितनी क्वांटिटी में बनाना है आपने उसी हिसाब से मैदा ले लेना है। अब स्वाद अनुसार इसमें डाल देंगे नमक। नमक इसमें ना थोड़ा सा ज़्यादा ही जाएगा, हल्के से नमकीन ही ये अच्छे लगते हैं। मैं इसमें डाल रही हूँ अजवाइन। अजवाइन को अच्छे से रगड़ के डाल देंगे ताकि अजवाइन का फ्लेवर निकल के आए। अब मैं इसमें डाल रही हूँ कस्तूरी मेथी। कस्तूरी मेथी को भी मसल के डालेंगे। सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने ना मिर्ची नहीं डाली है। यदि आपको मिर्ची वाला फ्लेवर चाहिए तो आप यहाँ पे लाल मिर्ची पाउडर डाल सकते हो या फिर आप काली मिर्च का पाउडर भी डाल सकते हो। दो से तीन चम्मच मैंने डाल दिया है तेल। अच्छे से मिक्स कर लिया है और ऐसे मुट्ठी बना के देखनी है कि हमारी मुट्ठी अच्छे से बन जाए, उतना ही तेल डालना है। इससे हमारे Namak Para या फिर mathri जो भी आप इसे बोलो एकदम से क्रंची बन के रेडी होती है। नॉर्मल पानी से ढो लगा लेना है। ढो आपने जैसे रोटी के लिए ढो लगाते हैं ना, उसके से थोड़ा आपने हार्ड ढो लगा के रेडी करना है। एकदम से सॉफ्ट नहीं लगाना है, नहीं तो फिर ये पूरी के जैसे हो जाएगी। तो ढो लग के रेडी हो गया था। ऊपर से मैंने एक चम्मच थोड़ा सा तेल और डाल दिया था और मसल के इसे 10 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए रख देंगे ताकि मैदा अच्छे से सेट हो जाए। तो 10 मिनट हो गई थी, मैं वापस से आ गई हूँ किचन में और हमारा मैदा भी अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। जैसा मैंने रखा था ना उससे भी ये काफ़ी सॉफ्ट हो गया है। वापस से इसको फिर से गूंथ लेंगे और अब हम इसकी बड़ी बड़ी सी लोइयाँ तोड़ लेंगे। तो आपने यदि चकला बेलन पे बनानी है तो आप छोटी छोटी तोड़ लीजिए। मैं ना इसे काउंटर पे ही बनाऊंगी। एक बड़ी बड़ी सी सीट बना लेंगे और फिर कटिंग कर लेंगे, इससे बनाने में इजी रहेगा। और रफली ही बेलना है क्योंकि हमने बाद में किसी ढक्कन से या फिर आप चाहें तो मटर के जैसे भी इसे काट सकते हैं। तो मैंने एक बड़ा सा पेड़ा लिया और इसे ऐसे बेल लिया है। बहुत ज़्यादा मोटा नहीं बेलना है और ना ही एकदम से पतला बेलना है। एकदम से पतला बेल लेंगे तो एकदम से पपड़ी पपड़ी सी आपकी बन जाएगी। जैसे रोटी बेलते हैं ना उससे थोड़ा पतला मैंने इसको बेल के रेडी करा है। उसके बाद इसमें हल्के हल्के से ऐसे टैप करते हुए ये छेद कर देंगे, इससे ये एकदम से क्रंची बन के रेडी होंगे। और अब इसको कटिंग कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने हाजमोला के ढक्कन लिया है। ऐसा कोई भी ढक्कन आपको मिल जाए आप ले सकते हैं, नहीं तो आप इसे चाकू से ऐसे ही काट सकते हैं। तो मेरे को थोड़ी छोटे साइज के ऐसे गोल गोल mathri टाइप बनानी थी तो मैंने इस ढक्कन से सबको काट लिया था। और ये जो बचा है ना इसको वापस से फिर से हम गूंथ के बेल लेंगे। और वापस दोबारा से फिर मैंने उससे भी बड़ी सीट बेल ली ताकि सारा का सारा काम जल्दी से जल्दी हो जाए। और वैसे उसी ढक्कन से मैंने इसको भी काट लिया था।
तो यदि आपने बड़ी बनानी है तो आप इसे किसी बड़े ढक्कन से भी काट सकते हैं। तो बड़ी ही आसानी से ये सब हो जाएगा। इनको डाल लेंगे एक प्लेट में और उसके बाद मैंने कुछ मटर के टाइप की भी रेडी करी, जो ढो बच गया था ना लास्ट में, उसको मैंने मटर के जैसे भी काटा। और ये इतनी टेस्टी बनती है फ्रेंड्स, बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आती है। सुबह सुबह भी यदि आपने चाय के साथ खानी है या शाम की चाय के साथ खानी है तो आप इसे बना के रख सकते हो। पंद्रह से बीस दिन तो आप इसे आराम से खा सकते हो। तो ये तो पंद्रह से बीस दिन मैंने खुद ने ट्राई करा है, इससे ज़्यादा मैंने नहीं रखा है क्योंकि बहुत ज़्यादा फिर मैं नहीं बनाती हूँ। तो ऐसी छोटी छोटी सी मैंने काट ली थी। आप चाहें तो लंबा काट सकते हैं, पतला काट सकते हैं, जैसा आपको अच्छा लगे वैसे ही आप काट सकते हो। और यहाँ पे आप, यहाँ पे आपको लगे कि मटर आपस में चिपक गई है तो आपको नहीं टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। जब हम तेल में फ्राई करेंगे ना तो ये अपने आप से अलग हो जाती है। गैस पे रख देंगे कढ़ाई और उसमें डाल देंगे तेल ताकि गर्म हो जाए। उसके बाद हम अपनी मठरी को, नमक पारे को फ्राई करेंगे। तेल को बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना है, ठीक गर्म करना है। एकदम से ज़्यादा गर्म होगा ना तो हम जैसे ही डालेंगे तो पूरी के जैसी फूल जाएगी, क्रंची बन के रेडी नहीं होगी। ऐसे जैसे लग रहा है ना, हम जैसे डालें हल्के बबल बनने शुरू हो जाए उतना ही डालें। यहाँ पे भी मेरे को लग रहा है कि तेल थोड़ा ज़्यादा गर्म हो गया तो मैंने आँच को स्लो कर दिया है ताकि टेम्परेचर थोड़ा कम हो जाए। और जितनी एक साथ आए उतनी आपने डाल देनी हो, अपने आप ही ये ऊपर आ जाएगी। बीच में आपने आँच को तेज नहीं करना है। जब आपको लगे कि सिक्सटी सेवेंटी परसेंट तक ये अच्छे से पक गई है तभी आप थोड़ा बहुत आँच तेज कर सकते हो। कम आँच पे पकाओगे तो एकदम से ये आपकी क्रंची बनके रेडी होगी। और पाँच से छः मिनट यहाँ पे इसको लग जाएँगे आराम से। और ये देखना, देखने से ही लग रही है ना एकदम से क्रंची बनके ये रेडी हुई है। दूसरी छलनी में मैंने इसको निकाल दिया था ताकि एक्स्ट्रा तेल है कढ़ाई में ही गिर जाए। और साथ के साथ मैंने नेक्स्ट बैच की भी डाल दी थी। और ये देखिए इनका क्रंच, तो एकदम से क्रंची बनती है। नेक्स्ट बैच भी हमारा लगभग फ्राई होके रेडी हो गया था। तो आप भी रेसिपी ज़रूर ट्राई करना, इसे बनाना बेहद ही आसान है और बच्चों की तो ये फेवरेट होती है। आप इसे चाट पापड़ी के जैसे भी यूज कर सकते हैं या फिर चाय के साथ तो हम खा ही सकते हैं। एक मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ कि ये कितनी ज़्यादा क्रंची बनी है। और लास्ट में जो मटर मैंने बना के रखी थी उनको भी मैंने वैसे ही फ्राई कर लिया था। तो जितनी आपने बनानी है उतनी आपने बना लेनी है और 15 से 20 दिन आप इसे आराम से खा सकते हैं। तो आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और मेरी रेसिपी यदि अच्छी लगती हो तो वीडियो को लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और चैनल को करना सब्सक्राइब। और जैसे ही ये ठंडी हो गई थी मैं इसको भर के रख दूंगी डिब्बे में ताकि हम लंबे टाइम तक इसे खा सके। आपने एयर टाइट डिब्बे में इसको भर के रख देना है ताकि इनमें नमी ना पकड़े। तो मेरे पास एक डिब्बा रखा था, इसमें मैंने इसको डाल के रख दिया है। तो बाय फ्रेंड्स, मैं मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, खाते रहिए, पीते रहिए और जुड़े रहिए मेरे साथ।